Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ इस फटी हुई पुरानी साड़ी का यूज। मतलब ये पुरानी नहीं है, वैसे तो नई है लेकिन आउट हो चुकी है, इसकी जो फैशन है वो ये थोड़ी सी फट भी गई है, तो इसीलिए बिल्कुल भी पहनने लायक नहीं रही है क्योंकि फटा हुआ हिस्सा इसमें आगे ही दिखता है, इसीलिए अब मैंने सोचा इसमें से एक बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाई जाए और ताकि हमारी ये साड़ी, जितने की ये साड़ी आई थी उतने ही पैसे वसूल हो जाएं। तो मैं पैसा वसूल करने में तो माहिर हूँ। अब देखिए इसमें से हम केवल आधी साड़ी में से ही तीन चीज़ें बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने देखिए जो पिंक वाला कपड़ा था वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था, तो उसलिए इसके लिए मैंने उसको अलग कर दिया बिल्कुल। और जो नेट वाला हिस्सा था केवल मैंने वही लिया। इस पर से अब देखिए इसको हमें फॉल वगैरह को अच्छी तरीके से निकाल देना है। तो अच्छे से हम धागे को निकालेंगे ताकि हमारी जो साड़ी है वो फटे ना, क्योंकि फट गई तो हमारे जो बाकी का भी हिस्सा बचा हुआ है वो भी बेकार हो जाएगा, इसीलिए क्योंकि हमें इसको बिल्कुल अच्छे से निकालना है। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा फटा हुआ था, उस हिस्से को मैं निकाल देती हूँ। तो ये जितना हिस्सा फटा हुआ था वो मैंने सीधा कट कर दिया। अभी आप लोग को दिखाऊंगी कहाँ से ये फटा हुआ था। और ये देखिए यहाँ से ये फट रहा है, आपको दिख गया होगा। और ये जो इधर में जो अंदर पटली के अंदर जो हिस्सा आता है ना वो भी मैंने कट कर दिया था क्योंकि ये प्लेन कपड़ा था इसीलिए। अब जो डिजाइनर डिजाइनर कपड़ा था वो रह गया। अब इसको हम आटलर फोल्ड करके मैं इसको रख लेती हूँ, आप चालर फोल्ड करके भी रख सकते हो। अब देखिए इसमें मैंने नाप लिखे हुए हैं ब्लाउज का, लहंगे का और दुपट्टे का। तो जितना जितना आपको चाहिए उस हिसाब से आपको लंबाई चौड़ाई ले लेनी है। तो देखिए कमर मैंने ली है बाईस इंच की और लंबाई इसकी ली है पैंतीस इंच की। और देखिए इसमें एक लेस भी लगी हुई है, तो ये तीन इंच की लेस है, इसको हम कमर पर लगाएंगे, इसीलिए मैं इसको नाप रही हूँ ताकि हमारी जो लेंथ वगैरह है वो बिल्कुल फिक्स बने। तो इसकी जो टोटल लेंथ है वो मैंने पैंतीस ही ली हुई है क्योंकि डेढ़ इंच तीन इंच है जो लेस है वो, तो आधा करके डेढ़ इंच हो जाएगा। तो हमारा डेढ़ इंच करीब ही ये एक या डेढ़ इंच करीब सिलाई में चला जाएगा। तो इसीलिए फिर मैंने पैंतीस की पैंतीस इंच ही ले ली पूरी, और ऊपर से बेल्ट भी लग जाएगी। तो आपको कम से कम एक एक इंच का दबाते हुए बेल्ट को लगाना है। अब देखिए इसकी जो चौड़ाई है चालर करके बाईस इंच की है, मतलब कि अट्ठासी इंच का इसका टोटल घेर है। आप ज़्यादा अगर आपकी साड़ी है तो ज़्यादा भी ले सकते हो। तो मेरी तो जितनी साड़ी निकली उसके हिसाब से ही मैंने इसकी जो घेर है उतना लिया है। और मैं इसको बच्चे के लिए बना रही हूँ, दस बारह और नौ दस साल की बच्ची होगी उसके लिए। और देखिए इसकी जो चौड़ाई है, मैंने लंबाई तो टोटल पैंतीस इंच की ली है, इसकी जो चौड़ाई है वो करीब साढ़े इक्कीस इंच की है। और हमें इसकी कमर बाईस इंच की चाहिए। तो जो एक्स्ट्रा कपड़ा था वो मैंने पहले नीचे से कट कर दिया। लंबाई मैंने पैंतीस इंच की लेते हुए, और ये जो कपड़ा है वो डबल रखा हुआ है।
और बाईस का हम चौथा हिस्सा कर लेंगे, तो चौथा हिस्सा हो जाएगा करीब साढ़े पाँच इंच का। और इसमें मैंने तीन इंच और ऐड किया है कमर वगैरह पे जो थोड़ी बहुत लूजिंग भी हो जाएगी उससे, और जो सिलाई वगैरह में जाए दबेगा दो तीन इंच का सा, मतलब एक एक इंच का हमारा एक तरफ से दबेगा सिलाई में, तो दो इंच हमने लूजिंग ली है, एक इंच सिलाई के लिए हो गया। तो इस तरीके से साढ़े आठ इंच की मैंने इधर से नापा और साढ़े आठ इंच का ही मैंने दूसरी तरफ से नापा, और जो भी तिरछा निशान आया उसको मैंने सीधा कट कर दिया। इसमें जो किनारी वगैरह थी वो भी मैंने कट कर दी है, ऊपर से भी कट कर दिया है। अब आपको बता दूं मैंने इसकी जो लेंथ है वो पैंतीस इंच क्यों ली है। तो मैंने इसकी जो लेंथ है वो पैंतीस इंच इसीलिए ली है क्योंकि इसमें ऊपर भी जाएगा सिलाई में और नीचे भी सिलाई में जाएगा। नीचे हमारा इसमें जाएगा एक इंच का सिलाई में, ऊपर भी एक इंच का सिलाई में जाएगा। तो इस तरीके से दो इंच का ये सिलाई में ही चला जाएगा, इसीलिए। अब इसकी कलियों को आपको इस एक उरेबी रखनी है और एक सीधी पट्टी रखते हुए इन कलियों को आपको ज्वाइंट कर लेना। जो भी कोना निकले उसको निकलने देना है क्योंकि वो हम बाद में सेट कर देंगे कटिंग करके। तो बिल्कुल जैसे हम पेटीकोट वगैरह सिलते हैं ना, उस तरीके से आपको ये अंदर के अस्तर को सिल के रेडी कर लेना है, ताकि हमारा जो सारा घेर है वो नीचे की साइड में आ जाए और हमारा जो कपड़ा है वो भी बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। अब मैंने देखिए इसको चार डबल फोल्ड करके रख लिया, इसको मैंने सिल दिया है चारों कलियों को, क्योंकि मैंने चार कलियां इसमें से कट की थी इसीलिए। अब देखिए इसकी जो टोटल लेंथ है वो मैंने पैंतीस इंच की ली है यहाँ से, तो बराबर चारों तरफ से बराबर रखते हुए मैंने इसमें पैंतीस इंच का ही निशान लगा लूँगी और इसमें जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैं कट कर दूँगी। तो इस तरीके से हमने जो एक्स्ट्रा पार्ट था वो कट कर दिया है। देखिए कितना घेर वाला ये कपड़ा हो चुका है अब। और हम वैसे कट करते ना तो जॉइंट भी काफ़ी आते और या फिर घेर बहुत कम हो जाता, इसीलिए मैंने इसे पेटीकोट की तरह कट किया ताकि हमारा कपड़ा भी बिल्कुल भी वेस्ट ना हो, और क्योंकि फिर साइड वाला जो कपड़ा था वो चला जाता वेस्ट, इसीलिए। अब देखिए नीचे से फोल्ड करते हुए मैंने इसमें पूरे में सिलाई लगा दी है और ये देखिए कितना घेरदार हमारी अंदर की स्कर्ट बन के रेडी हो चुकी है। और अब हम इस नेट वाले कपड़े को भी ले लेंगे जो हमने अभी कट किया हुआ था, पैंतीस इंच लंबा ये भी है हमारा। और जो अस्तर वाला है वो तो फिलहाल एक इंच छोटा हो ही गया क्योंकि ये भी पैंतीस का है, वो भी पैंतीस का लिया था, और एक इंच का अस्तर वाले में एक इंच हमारा छोटा हो गया क्योंकि हमने उसमें सिलाई लगाई है। और इसमें हमें सिलाई वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है नीचे से।
और इसको साइड से हमें जॉइंट कर देना है। जो भी खुला हुआ पार्ट था वो उसको मैंने अब इस तरीके से साइड से सिलाई लगा के जॉइंट कर दिया नेट वाले पार्ट को। ये हमारा पूरा गोल हो गया। अब दोनों ही पार्टों को आपको सीधा कर लेना है, अस्तर को भी और जो ऊपर वाला नेट है उसको भी। और जो सिलाई है उसको हमें साइड में रखना है नेट वाले कपड़े की, क्योंकि वहाँ पे ही हमें नारे वाला सेक्शन छोड़ना है। मतलब छोड़ा नहीं है हमने, जो हम लेस की जो कमर पर लगाएंगे ना उसी में ही थोड़ा सा छूट जाएगा वो तो। तो पूरे को ही सिलाई। अब देखिए इसमें भी मैंने नेट वाले हिस्से में बीच सेंटर में निशान लगा दिया। इसका भी आपको दोनों तरफ से जो सिलाई है, <clears throat> एक तरफ से तो सिलाई है ही और एक तरफ से मैंने सेंटर में निशान लगा दिया बीच में। और जितना भी आप अब आप इसमें चुन्नट आ जाए आपकी, उतनी आपको चुन्नटें इसमें डाल देनी है, क्योंकि हमने जो कमर ली है इसकी वो तो बिल्कुल फिक्स ली है, वो तो एक्स्ट्रा ली नहीं है। तो आपको अब इसमें केवल नेट में ही फ्रिल डालनी है, इसीलिए इस तरीके से आपका जो कपड़ा है ना अस्तर वाला वो बहुत कम लगता है इस तरीके से अगर आप बनाओगे तो। और नहीं तो आपका जो कपड़ा है वो जितनी हमारी साड़ी है उतना ही आपका अस्तर वाला कपड़ा लग जाएगा, नहीं तो चार पाँच मीटर का सा। अगर आपको कम लगाना है अस्तर तो इस तरीके से ही कट करके लगा सकते हो। और अगर आपको जानना है कि कितना अस्तर लगा तो आप मुझे उसके लिए कमेंट कर सकते हो, क्योंकि एक कमेंट तो आप कर ही सकते हो ना। आप देखिए इस तरीके से चारों तरफ से मैं इसको फ्रिल डालते हुए बराबर, आपको इतनी फ्रिल डालनी है कि चारों तरफ से आपकी जो फ्रिल है वो बराबर आ जाएं, कहीं से भी ज़्यादा या कम ना हो, क्योंकि अगर एक तरफ ज़्यादा और एक तरफ कम हो गई ना तो जो आपका लहंगा है वो टेढ़ा सा लगेगा, इसीलिए। अब जो लेस थी वो मैंने ली। अब इसकी जो टोटल लंबाई है वो देखिए मैं कितनी लूँगी। इसकी जो टोटल लंबाई है, वैसे तो हमारी जो कमर है उसकी बाईस इंच की, और बाईस में हम देखिए बाईस इंच की इसकी जो कमर है वो हो गई। और इसमें मैं चार इंच और प्लस करूंगी लूजिंग के लिए, चार इंच हो गया। अब इसमें दो इंच हमारा दोनों साइड से सिलाई में चला जाएगा, तो इसकी जो कमर ली है वो मैंने अट्ठाईस इंच की ली है। आप जिस भी साइज का चल रहे हो लूजिंग रखते हुए उसमें एक्स्ट्रा और इस तरीके से लेस को कट कर देना है, क्योंकि पहनने में पहनने के लिए भी आपको लूजिंग चाहिए होगा ना, और इसमें तो हम नारा और वगैरह लगाएंगे ही। और देखिए जितना हमने एक्स्ट्रा लिया था एक एक इंच फोल्ड करने के लिए, उतना मैंने दोनों तरफ से एक एक इंच का सिल दिया। अब इसकी जो साइड से सिलाई लगी हुई है ना, उधर से हम इसको पकड़ेंगे, तो इधर से ये साइड में सिलाई लगी हुई है इसमें, क्योंकि जो हमने नेट में साइड से सिलाई लगाई हुई थी उसको ही हम साइड में रखेंगे। और जो लेस वाला जो टुकड़ा है उसको हम बिल्कुल सिलाई के ऊपर से इस तरीके से रखते हुए आलपिन की सहायता से इसको इस तरीके से सेट कर देंगे। और दूसरे वाले कोने को भी हमें सेम तरीके से दूसरी साइड में भी सेट कर देना है, इस तरह बिल्कुल टच करते हुए। अब लेस का हम बीच सेंटर निकालेंगे, इस तरीके से खींचते हुए आपको बीच सेंटर निकाल लेना है। इसका हमने बीच सेंटर निकाल लिया। अब जो हमारा नीचे वाला स्कर्ट है उसका भी हमें बीच सेंटर निकाल लेना है। और नीचे वाला घेर वाला जो हिस्सा है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा था, हल्का सा, तो क्या करना है आपको, अगर आपका भी बड़ा हो तो, अगर आपका छोटा हो तो आपको लेस तो उसी के बराबर चाहिए लेनी है, लेकिन अगर आपका थोड़ा बहुत बड़ा है तो उसमें थोड़ी सी फ्रिल और आपको डाल देनी है, जितना भी बड़ा हो थोड़ा बहुत। तो ज़्यादा नहीं था, वो करीब एक आधा एक इंच बड़ा था, तो मैंने इसी में ही थोड़ा सा लूज देते हुए एडजस्ट कर दिया। तो इस तरीके से देखिए ये मैं चारों तरफ से सिलाई लगा देती हूँ। और जो थोड़ा सा बड़ा हिस्सा था घेर वाला उसमें तो वैसे भी हमारी फ्रिल डली हुई है, तो थोड़ी सी और आ गई। इस तरीके से मैंने ये चारों तरफ से सिल दिया। अब इसे आपको दूसरी तरफ से फोल्ड करते हुए एक और सिलाई लगा देनी है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि बिल्कुल फिनिशिंग से लगानी है, चाहे देखिए थोड़ी सी देर हो जाए, लेकिन हमारी जो ड्रेस बनती है ना बाद में बहुत ही परफेक्ट लुक आता है अगर आप फिनिशिंग से बनाते हो तो। तो मैं भी हर काम को फिनिशिंग से ही करना चाहती हूँ, चाहे थोड़ी सी देर हो जाए। अब देखिए इस तरीके से मैं पूरे कमर पर इसको सिल देती हूँ। तो देखिए हमारी स्कर्ट मतलब कि लहंगा बन के रेडी हो चुका है, बहुत ही प्यारा सा, कोई कह नहीं सकता कि हमारे ये लहंगा जो है साड़ी से बना हुआ है, क्योंकि मैंने इसमें साड़ी की केवल ऊपर से जो ये पिंक वाला हिस्सा था वो मैंने इसमें नहीं लगाया है, और वो मुझे थोड़ा सा आउट सा भी कपड़ा लग रहा था, क्योंकि आजकल कपड़ा बिल्कुल भी वो चल नहीं रहा है। और चलिए इसमें से मैंने क्या क्या बनाया आपको दिखा देती हूँ इसका फाइनल लुक। और देखिए इसमें मैंने नारा वगैरह डाल के रेडी कर दिया, और इसकी जो लटकन है वो भी मैंने घर पर ही बनाई हुई है, और इसका जो नारा है वो भी मैंने इसी नेट से ही बनाया है, जो भी ऊपर की पट्टी बच गई थी ना उससे। और इसका ब्लाउज और मैंने दुपट्टा भी बनाया है, चलिए वो भी दिखा देते हैं आपको। तो देखिए ये मैंने दुपट्टा बनाया है, तो बच्चे के लिए बनाया है, तो ज़्यादा चौड़ा लेने की तो ज़रूरत थी नहीं, और ना ही ज़्यादा चौड़ा निकल रहा था। अगर आपको चौड़ा दुपट्टा चाहिए तो जो हमने कपड़ा निकाला था पिंक वाला उस उस हिसाब से आप ले सकते हो, अगर आपकी साड़ी पूरी है तो। और देखिए जो हमने फटा हुआ था ना वो निकाला था, डिजाइन भी उसके साथ में निकली थी, तो उसमें से ही हमने ब्लाउज बना दिया। देखिए कितना प्यारा लुक आया है, मुझे तो ये ड्रेस बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। और देखिए डिजाइनर हमने बनाई है बाजू, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही हैं। आप लोगों को कैसा लगा हमारे ये आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना। Bye bye.